Welcome to LEARNING LOCUS. आज से SSC CGL के लिए SYNONYMS ANTOYMS के कुछ लेक्चर्स प्रस्तुत किए जाएंगे। SYNONYMS ANTOYMS जिस भी एग्जाम में आते हैं उन एग्जाम्स के लिए यह ठीक है, लेकिन फोकस किया गया है SSC CGL पे। और जब भी लेक्चर आएंगे टेन क्वेश्चंस होंगे। आप कैसे क्वेश्चन होगा लेक्चर समझने के लिए आप अगर पहली बार देख रहे हैं तो एक दो मिनट बने रहिए, समझ में आ जाएगा, फिर आगे कंटिन्यू। तो अभी हमारे पास क्वेश्चन आएगा ऐसे, select the most appropriate antonym of the given word. कहीं कहीं SYNONYM भी रहेगा क्योंकि दोनों मिक्स किया है जानबूझकर, ताकि आपका अटेंशन पावर स्ट्रांग हो जाए। और वर्ड जो रहेगा ब्लैक इंक में लिखा रहेगा। यहाँ पे गिवन वर्ड है ग्ली, ग्ली का मोस्ट अप्रोप्रिएट ANTOYMS बताना है, मतलब अपोजिट मीनिंग वाला वर्ड बताना है। फोर ऑप्शंस ऐसे रहेंगे। तो अब, अब आप अगर जानते हैं इसका कि ग्ली का ANTOYMS इन चारों में से क्या है, तो आप कमेंट के माध्यम से आंसर करिए। कमेंट करने के लिए टाइम ना वेस्ट करते हुए सीधा लिखिए वन ए या वन बी या वन सी या वन डी, इतना ही लिखना है, टाइम नहीं वेस्ट करना। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, ग्ली जो वर्ड है हमारा मेन, इस ग्ली का ANTOYMS बताना है हमें, राइट। तो ग्ली की हिंदी होती है उल्लास, ग्ली की हिंदी होती है उल्लास। अब जो फोर वर्ड्स हैं इनकी हिंदी देखते हैं। सौरों की हिंदी पता है आप सबको, सौरों की हिंदी होती है दुख। फिर प्लेजर, इसे pleasure, play, P L E A को प्ले और जर, दो बार पढ़ते हैं। प्लेजर का मतलब आप सबको ध्यान होगा आनंद है। Then delight, delight की हिंदी है प्रसन्नता। फिर जॉय, जॉय का हिंदी भी प्लेजर की ही हिंदी है आनंद। तो आप बताइए ग्ली जिसकी हिंदी है उल्लास, इसका ANTOYMS उल्टा मीनिंग का वर्ड इनमें कौन सा है? आंसर आपको समझ में आ गया होगा, आंसर is sorrow. तो this is first. Now moving to next one. Next question है और इसमें वर्ड है हमड्रम। हमड्रम, हमड्रम का आपको बताना है SYNONYM. पहला स्टेप, जब भी ANTOYMS SYNONYM पूछा जाएगा एग्जाम में, तो पहला स्टेप वर्ड क्या है और उसका क्या बताना है। वर्ड है हमड्रम और बताना है SYNONYM, बस इसको ध्यान रखिए, आधा फोकस यहीं पे। तो हमड्रम का हमें बताना है SYNONYM. ऑप्शंस जिनको पता होगा आपको आंसर करने के लिए कमेंट के माध्यम से बता दिया। बोरिंग होगा या नॉइजी होगा, चाहे एक्साइटिंग या लाइवली, इनमें से चारों में से क्या है, जिनको आता है आंसर करिए। बाकी देखिए हमड्रम, हमड्रम इसको लिख दे रहा हूँ, इसका प्रोनाउंसिएशन भी हमें लिखना है, जो मुश्किल वर्ड होगा हमड्रम। इसकी हिंदी होती है नीरस, हमड्रम की हिंदी होती है नीरस। इसका बताना हमें SYNONYM. तो इसका बोरिंग जो ऑप्शंस है, बोरिंग, बोरिंग का मीनिंग आप सबको पता है, क्लियर के लिए उबाऊ। फिर है नोइजी, नोइजी नहीं नोइजी, तो पढ़ते हैं नोइजी, नोइजी का मतलब शोरगुल।
शोरगुल। फिर एक्साइटिंग, एक्साइटिंग का रोमांचक, रोमांचक हिंदी होती है। और लाइवली की हिंदी होती है जीवंत। तो आप बताइए नीरस, हमडम की हिंदी नीरस है, इसका SYNONYMS क्या हो सकता है? इन चारों में से हो सकता है। उबाऊ की हिंदी वाला दैट इज बोरिंग वर्ड, जो जिसका हिंदी उबाऊ है वह word boring will be answer of question number 2। Moving to question number 3, word is barbaric. Barbaric, बार पर ही पहली बार में, फिर बेरिक पर दीजिए दूसरी बार में। बारबेरिक का करना है ANTOYMS, पहला स्टेप पूरा, वर्ड कौन सा और क्या करना है। बारबेरिक का हमें करना है ANTOYMS बताना है, जिनको आता है उनके लिए ऑप्शन दिया हूँ। बारबेरिक उच्चारण लिख देता हूँ इसका, बारबेरिक। बारबेरिक की हिंदी होती है असभ्य। अब जो फोर वर्ड्स हैं, सिविलाइज्ड, इसका उच्चारण आसान है, केवल हिंदी लिख रहा हूँ, हिंदी होती है सभ्य। फिर है B C R U E L, इसका उच्चारण क्रूल होता है, क्रूएल नहीं क्रूल, क्रूल का मतलब हो जाएगा निर्दयी, निर्दयी। नेक्स्ट है इनह्यूमन, मतलब अमानवीय, अमानवीय इसकी हिंदी हो गई। फिर है ब्रूटल, ब्रूटल हिंदी होती है ब्रूटल की, ब्रूटल है ये, हिंदी होती है क्रूर, निर्दयी भी कह सकते हैं। तो इस तरह से आप बताइए बारबेरिक जो वर्ड है हिंदी है इसका असभ्य, इन चारों में से कौन सा वर्ड है जो इसका ANTOYMS है उल्टा मीनिंग वाला? तो असभ्य का सब आप जानते हैं, so answer will be two, I am sorry three A, three A. Moving to question number 4, word is lesson. Lesson ध्यान रखिए, L E S S O N, confuse word है एक। इस लेसन का मतलब होता है पाठ, आप जानते हैं, लेकिन यहाँ पे L E S S E N यह है, इसका उच्चारण भी वही है लेसन, लेकिन इसकी हिंदी होती है कम करना, यह एक वर्ब है, हिंदी होती है कम करना। तो इस लेसन वर्ड का हमें बताना है कि मोस्ट अप्रोप्रिएट ANTOYMS क्या है, उल्टा मीनिंग का वर्ड क्या है, ANTOYMS बताना है। ऑप्शंस आपके सामने आ गए हैं, आप आंसर करिए कमेंट के। तो लेसन ऑप्शन है डिक्रीज, इंक्रीज, मिनिमाइज, रिड्यूस। बहुत इजी वर्ड्स हैं, आसानी से आंसर कर पाएंगे अभी अगर लेसन का मीनिंग अब पता हो गया है तो। डिक्रीज का मतलब होता है कम करना, आप जानते हैं। इंक्रीज का मतलब होता है बढ़ाना।
मिनिमाइज का मतलब होता है कम करना, रिड्यूस का मतलब होता है कम करना, घटाना। तो आप अब बताइए कि लेसन जिसकी हिंदी है कम करना, इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट ANTOYMS क्या होगा? इंक्रीज एक ऑप्शन है, that is four B. Moving to next question, question number five, what is drag? बहुत सिंपल वर्ड है, इस ड्रैग का SYNONYMS हमें बताना है, मतलब सेम मीनिंग जैसा कौन सा फोर वर्ड्स में से वर्ड है बताना है। तो पुश का मतलब जानते हैं, पुश का मतलब धकेलना, धकेलना। सबसे पहले ड्रैग जो वर्ड है, ड्रैग इसे कहते हैं, ड्रैग, ड्रैग का मतलब होता है घसीटना, राइट। पुश का हो गया धकेलना, पुल का होता है खींचना। फिर आप जानते हैं टेल का और कॉल का बात नहीं करते हैं। तो बताइए ड्रैग का धकेलना या खींचना में से कौन सा हो? धकेलते हैं अपने से दूर करने के लिए, खींचते हैं अपने से पास, और घसीटते भी हैं अपने पास। तो इसका SYNONYMS हो जाएगा पुल। फाइव का बी आंसर हो जाएगा। Question number six is in front of you. What is abstain? A B S abs, T I N ten, abstain. Abstain का SYNONYMS बताना है, ऑब्स्टेन का SYNONYMS क्या होगा, राइट। फोर ऑप्शंस हैं आपके लिए, आंसर करिए ऑब्स्टेन का SYNONYMS क्या होगा। ऑब्स्टेन उच्चारण लिख रहा हूं, ऑब्स। ऑब्स्टेन का मतलब होता है, ऑब्स्टेन की हिंदी होती है बचना, इसकी हिंदी होती है बचना। अब है रिफ्रेन, रिफ्रेन, री पढ़िए, रिफ्रेन का मतलब होता है रोकना, इसकी उसका उच्चारण भी लेता हूँ रिफ्रेन। फिर है रिड्यूस, रिड्यूस का मतलब होता है कम करना, ये आप जानते हैं। फिर है P R O P O S C, propose, P R O को पढ़िए प्र, फिर पी ओ एस सी को पोज, प्रपोज। प्रपोज का मतलब होता है प्रस्ताव करना, प्रस्ताव करना। और फिर एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना, आप जानते हैं। तो बताइए ऑब्स्टेन का SYNONYMS क्या होगा इन चारों में? तो डेफिनेटली ऑब्स्टेन का SYNONYMS होगा रिफ्रेन। रिफ्रेन भी पूछता है एग्जाम में, तो जितना इंपॉर्टेंट ऑब्स्टेन है रिफ्रेन है, ध्यान। क्वेश्चन नंबर सेवन पर मूव करते हैं, आंसर देख लीजिए, ये नंबर है सेवन पर मूव करते हैं और वर्ड है C A D E N C E. Term क्या है इसका? C A D E N C का हमें बताना है SYNONYMS.
इसका उच्चारण भी बताना है हमें कि सी ए डी एन सी को क्या पढ़ते हैं। ऑप्शन आपके सामने है। इसे पढ़ते हैं सी ए को पढ़ते हैं के और डी ई एन सी को पढ़ते हैं डेंस, केडेंस। इसका उच्चारण है केडेंस। केडेंस का मतलब होता है ताल, हिंदी होती है इसकी ताल। तो अब बताइए केडेंस,
ठीक है, इसके लिए सबके हिंदी मीनिंग। प्लेजर, प्लेजर की हिंदी मीनिंग होती है आनंद। फिर फ्रेशनेस का ताजगी, तो बहुत सिंपल वर्ड है उसका, थोड़ा जल्दी कहा। हैबिट का पता है आपको, आदत। फिर है रिदम, रिदम आर एच वाई, इतना को पढ़ते हैं री और फिर टी एच एम को दम, रिदम। रिदम पढ़ते हैं इसे रीदम। रिदम का मतलब होता है लय। अब आप बताइए कि इन चारों में से केडेंस का से मिलता जुलता कौन सा वर्ड हो सकता है? डेफिनेटली आंसर होगा डी नंबर रिदम। फिर now question number eight, what is controlled? Controlled का ANTOYMS बताना है हमें, कंट्रोल्ड का ANTOYMS आप जानते हैं कंट्रोल वर्ड से बना है कंट्रोल्ड, ईडी लगा दिया गया है, सो सेकेंड या थर्ड फॉर्म है ये कंट्रोल्ड। सो कंट्रोल्ड की हिंदी हो जाएगी, यहाँ पे थर्ड फॉर्म है नियंत्रित, इसकी हिंदी हो जाएगी नियंत्रित। कंट्रोल का मतलब नियंत्रण करना, इसकी हिंदी नियंत्रित हो जाएगी। फोर ऑप्शंस आपके सामने हैं। अब बताइए कंट्रोल्ड का ANTOYMS क्या होगा? रिस्ट्रेंड, इसको पढ़ते हैं री, रिस्ट्रेंड, रिस्ट्रेंड मतलब सेम, नियंत्रित। एक्साइटेड मतलब रोमांचित, एक्साइटेड का मतलब रोमांचित। फिर गार्डेड मतलब संरक्षित, संरक्षित। फिर काम, इसे काम पढ़ते हैं, एल साइलेंट होता है, काम का मतलब शांत। बताइए अब कंट्रोल का इन चारों में से क्या हो सकता है? ANTOYMS क्या हो सकता है, राइट? नियंत्रित होगा नहीं, संरक्षित होगा नहीं, काम होगा नहीं, क्या बचा? रोमांचित। तो answer is B, eight B. Going to question number nine, that will be second last question of today's class. So what is sprightly? Main word is sprite. S P R I G H T, sprite. Sprite का मतलब होता है स्फूर्ति, स्फूर्ति का मतलब होता है तेजी, और स्प्राइट, स्प्राइटली का मतलब हो जाएगा तेजी से, तेजी से। अब इस वर्ड का बताना है हमें, ANTOYMS बताना है, जिनको आता है आपके लिए ऑप्शन दे दिया। स्प्राइटली का ANTOYMS इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा एक होगा? सो, पहला एनर्जेटिक, फिर है एक्टिव, फिर है लाइवली, फिर है लेथर्जिक। सो एनर्जेटिक का मतलब होता है शक्तिशाली या ऊर्जावान कह दीजिए, वो भी होता है, ये भी होता है, ठीक है। फिर है एक्टिव का मतलब सक्रिय, लाइवली का मतलब पहले भी मिल चुका है, जीवंत और लेथर्जिक, इसका उच्चारण भी लिखना पड़ेगा। लेथर्जिक का हिंदी है सुस्त। अब आप खुद बताइए कि इन चारों में से तेजी से मतलब स्प्राइटली जिसका ENGLISH है, इस स्प्राइटली वर्ड का कौन सा है जो ANTOYMS है, उल्टा मीनिंग वाला है? शक्तिशाली होगा नहीं, जीवंत होगा नहीं, सक्रिय होगा नहीं, आंसर क्या होगा? Lethargic. Answer is D, lethargic. Last question, answer करके दिखाइए लास्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन आपके सामने है, ऑप्शंस भी दे दिया है मैंने, जिनको आता है आप आंसर करिए, जिनको नहीं आता है ध्यान से देखिए। वर्ड है इनफॉर्म, इनफॉर्म, इनफॉर्म का ANTOYMS बताना है हमें, इसका अपोजिट वर्ड इन चारों ऑप्शंस में से कोई एक ऑप्शन है सिलेक्ट करके बताना है। सबसे पहले आप देखिए एक वर्ड होता है इनफॉर्म, मतलब सूचित करना, इंफॉर्मेशन इसी से बना है, तो सूचित करना। यहाँ पे एफ के बाद क्या है, ओ है, लेकिन इधर एफ के बाद जो मेन वर्ड है जो दिया हुआ है इनफॉर्म, इसे मैं घेर रहा हूँ, यहाँ पे एफ के बाद आई है, मीनिंग तो चेंज होगा, डेफिनेटली चेंज होगा। इनफॉर्म का मतलब होता है कमजोर, हिंदी होती है कमजोर, एडवर्ब, आई एम सॉरी एडजेक्टिव है यह एक। इनफॉर्म की हिंदी होती है कमजोर। क्या होगा बताइए? स्ट्रॉन्ग मजबूत, जानते हैं आप, हिंदी नहीं लिख रहा हूँ। वीक कमजोर, वीक का मतलब कमजोर, ये भी जानते हैं लेकिन हमें एलिमिनेट करने के लिए जरूरत हो गई है, कमजोर। फ्रेल, इसको पढ़ते हैं फ्रेल, और लास्ट वाले पढ़ते हैं feeble, F E E B L E पढ़ते हैं फीबल, फीबल। अब क्या हिंदी होती है फ्रेल की, क्या हिंदी होती है फीबल की? फ्रेल की हिंदी होती है दुर्बल, और फीबल की हिंदी होती है जो हिंदी है इनफॉर्म की, मतलब कमजोर। तो आप अब बता दीजिए कि इनफॉर्म का ANTOYMS इन फोर ऑप्शंस में से क्या होना चाहिए? डेफिनेटली स्ट्रांग होना चाहिए ना, ये तो दुर्बल होगा नहीं, कमजोर होगा नहीं, ये फीबल होगा, आई एम सॉरी वीक होगा नहीं, फीबल होगा नहीं। तो आंसर इज टेन का ए। अच्छा लगा हो लेक्चर आपको, कमेंट करिएगा कि और कैसे अच्छा कर सकते, लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा। बहुत सारे हम इस तरह के लेक्चर सभी लाएंगे जहाँ पे SYNONYMS ANTOYMS मिक्स होंगे, अटेंशन पावर चेक करेंगे, साथ में धीरे धीरे कुछ ट्रिक्स भी बताएंगे कैसे डील करते हैं इस चीज़ों को। Thank you very much.